हेलो दोस्तों, सीनेवा सम्वर हिंदी मापका स्वागत है तो आज हम जिस मूवी को एक्स्प्लेन करने वाले हैं उसका नाम है ब्रेड और इस मूवी के शुरुवात दो बेहनों पेटियूला और टिल्डा से होती है जोकि न्योक में एक स्ट्रग्लिंग आर्टिस्ट होने के कारण ड्रग डिलर बन चुकी है और एक दिन दोनों अपने कमरे में सारा माल गिन रहे थे और इतने में वहाँ पर पुलिस आ जाती है और इसके कारण दोनों को वो सभी चीज़े छोड़कर वहाँ की फायर खड़गी से भागना पड़ता है इधर एक ट्रेन में टिल्डा अकेली बेटकर अपने डायरी पड़ रही थी और पेटियूला बात्रूम में अपने सप्लायर कोको से बाते कर रही थी जहाँ पर कोको ने दुनों को सारा माल का पेशा दो दिनों में वापस करने को कहा और फिर इसी बीच ट्रेन का कंड़क्टर वहाँ पर आकर पेटियूला से उसका टिकेट मागने लगता है जो कि उसके पास नहीं था तो फिर इसी लिए उस कंड़क्टर ने 20 मिनिट उसके साथ intimate होने के लिए दे दिये जिसके बाद वो बीना टिकेट इस ट्रेन में सबर कर सकती है वो फिर कंड़क्टर से intimate होने के बाद में वो अपने सीट पर आकर उसके नीचे एक चुंगम चिपका दिती है और कुछ देर में एक छोटे सा शेहर में उनका स्टेशन आ जाता है उस रेल्वे स्टेशन से भाहर निकलते ही इत बिकारी ने उन दोनों को पेचान लिया था क्योंकि वो दोनों हमेशा वही पर वापस आती है जिसके बाद में दोनों टेक्सी में सोचने लगी थी कि उनकी बच्पन की अमीर और अनस्टेबल दोस्ट डेफनी उसका स्वागत करेगी दोनों उसके घर आकर डेफनी का लोकर डूढना चाते थे जिसमें उसके पेशे हो जिसे निकालने के बाद में वो कोको को पेशे चुका दे और एसा करने के लिए पेटिवला ने कहा कि वो डेफनी के साथ एक गेम खेलेंगे जिसमें पेटिवला डॉक्टर और टिल्डा डेफनी की बेटी होगी पेटिवला की बाते सुनते टाइम टिल्डा को याद आया जहाँ पर डेफनी गाना गुनगुनाते हुए बर्तम धो रही थी और टिल्डा अंदर आती है और उससे बाते करने लगती है जैसे कि वो उसकी मा हो और फिर डेफनी भी अपने करेक्टर में खुशी से आ गई थी और वो टिल्डा से उसके दिन के बारे में पूशती है जिस पर टिल्डा कहती है कि इसकुल जल्दी खतम हो गया है और उसे अब भूग लगी है जिससे डेफनी ने तुरंद अपनी नकली बेटी के लिए खाना बनाना शुरू कर दिया इदर भार पेटियूला डॉक्टर बन गई थी और अपने सेलफोन मेल बक्स में डाल दिये उनके गेम के तीन रूल थे पहला रूल सबको एक गेम खिलना पड़ेगा दूसरा रूल भार का इंसान कोई भी उनके साथ नहीं खेलेगा और तीसा रूल कि कोई भी गेम छोड़ कर नहीं जा सकता यहां कीचन में डेफनी ने जिसे तेसे एक सेंड़िज बना कर टिल्डा को दे दिया था जिसके बाद में उसने टिल्डा के बड़े नाकुन देखे और उस पर चिल्डाने लगी उसे फिर टिल्डा के दांद बिरिके जिस पर उसने टिल्डा को ब्रेश करने को कहा क्योंकि वो डॉक्टर के पास जा रहे थे और कुछ देर में डेफनी वापस आई और टिल्डा पर अपनी जगे से नहिलने पर उसे और जोड़ से चिल्डान लगी और वो एक केंची से उसके नाकून काटने आ गई पर टिल्डा ने उसे ऐसा करने से रोख दिया चूकि वो खुद यह सब कर सकती थी अब इतने में पेटिल्डा ने उनके घर के घंटी बजाई जिसके मारे डर के टिल्डा पेटिल्डा के पास मदद मांगने आई पर पेटिल्डा ने सुचूपचाप अपने किरदार में रहने को कहा फिर डेफनी ने डॉक्टर का स्वागत किया और जैसे ही टिल्डा अपने चेकप के लिए बेठी पेटिला ने डेफनी से कहा है कि टिल्डा बिल्कुल ठीक है लेकिन डेफनी ने मना करते हो बता है कि टिल्डा को एक हफ़ते से खासी है जिस पर डेफनी को खुश करने के लि और टिल्डा को उसे मारने से पहले उससे माफी मंगी जिसके बाद में उसने टिल्डा के पेर में वो हतोडा मार दिया और अब टिल्डा के पेर से खुन आने लगा था जिससे कि वो दर्द में चिल्डा रही थी और ये देखेगा डेफनी बहुत खूश हुई इसके बाद मे डेफनी ने डॉक्टर से टिल्डा की हाइट नापने को कहा पर पेटिल्डा उसकी टेप आना भूल गई थी जिस पर टिल्डा ने उसे गेम का तीसरा रूल याद दिलाया कि कोई भी बाहर नहीं जाएगा और रात को खाने में डेफनी ने फिर से फूलों का अजीब सा सूप बनाया और पेटिल्डा और टिल्डा को वो खाने को देकर वो भाहर चली गई यहाँ पर टिल्डा कुर्सी से बंदी हुई थी और उसने पेटिल्डा से उसे नमक देने को कहा जब पेटिल्डा उसे नमक देने आई तो टिल्डा ने उसके कान में कहा कि उनका टाइम निकल लग रहा है और नीचे टिल्डा को बहुत देर तक वो खाना देखने के बार में ऐसा दिखने लगा कि वो कांच के सामने खड़ी होकर अपने बाल बना रहे हैं अब उस रात को पेटुला की अचानक से दीन खुलती है और उसने देखा कि कोई उसके कमरे का लॉग खुलने की कोशिश कर रहा है उसे लगा कि वो टिल्डा है और पेटुला उसे देखने के लिए किचन तक आई जहां पर उसना डेफनी को नीद की गोल्या लेता वे देखा फिर पेटुला ने पानी का गिल्लास लिया और जैसे ही वो जा रही थी तो डेफनी ने पेटुला को चाकु देखा कर उसे धम की दी और उसे मुई पर रुकणे को कहा डेफनी पेटुला को एक міल डोक्टर मानती थी तो वो उसे किस करके अपने साथ इंटिमेट होने को कहने लगी जिसके अगले दिन टिल्डा ने मेल बॉक्स खुलने के कोशिश की लेकिन पेटुला ने उसे ऐसा क करने से रोग दिया उसने ठीलड़ा को भी गेम का कोई भी रूल ना तोड़ने को कहा जिससे की वो पकड़े न जाए फिर उसने ठीलड़ा को बता है कि डीफणी ने कल रात को उससे क्या क्या करवाया दोनों इस बात को याद करके हस रहे थे लेकिन अचानक टिल्डा के इतनी दवाया खाने के कारण उससे फिर से चीसे दिखाई दिन लगी और उसे बचपन की एक और बात त्यादा गई इससे जलन के मारे पेटियूला ने भी एक गोली खा ली और टिल्डा को छोड़ कर चली गई जो की बचपर में डेफनी के साथ लट रही थी चोटी टिल्डा ने उनके साथ में खिलने को मना कर दिया और इस पर लड़ते वे डेफनी को धक्का लग गया डेफनी को तुरंत होस्पिटल ले जाया गया जहाँ पर पेटिवला और टिल्डा ने डिटेक्टिव सीगल से जूट कहा कि डेफनी खुद वहाँ से गिरी है डिटेक्टिव सीगल को जानना था कि डेफनी कैसे वहाँ से गिरी तो पेटिला ने एक डॉल को सीगल के हाथ में गिरा दी उसे डेमो दिखाने के लिए डिटेक्टिव सीगल को दोनों लड़कियों पर शक था तो इसलिए वो डेफनी का कमरा देखने आया और कमरे के भार से उसे डॉक्टर की आवाज सुनाई दी जिसने डेफनी की दादी को बताया कि डेफनी ठीक तो है मगर उसके पेट में बहुत चोट आ चुकी है जिससे कि वो शायद कभी भी मान ना बन पाईगी अब मुवी फिर से प्रेजेंट में आती है जहाँ पर डेफनी अपना प्रेग्रेंसी रिजल्ट देखकर बहुत खुश थी लिकिन पेटिला पर अभी भी ट्रक का सर था जिससे कि उससे एक लड़की अपना हाथ जलाती हुई दिखाई दे रही थी उसे लगा कि ये उसी कहा थे तो दर्द से पूरे घर में गुमती रही जब तक उसे डेफनी के कमरे में पहुश कर कार के चाविया नहीं मिली वो भागतर बाहर आये और टिल्डा से तूनद यहां से निकलने को कहा पर जैसी दोनों कार के पास पहुचे तो डेफनी ने आकर दोनों को बेसबॉल बेट से मार्थ कर बहुश कर दिया अब नेक्स्ट सीन पुलिस स्टेशन पर आ जाता है जहां पर सीगलना किसी से कहा कि वो डेफनी को संभाल लेगा और घर में अब पेटिला और टिल्डा को होश आ गया था और उनों ने देखा कि वो बालों की चोटी से बंद हुए है और डेफनी अपनी दुन्या में पूरी तरह से खो गई है वो इतनी जादा खो गई थी कि वो दोनों को उसका बच्चा मान रही थी उसने टिल्डा और पेटिला को हमेशा अपने पास रखने को कहा और इतने में घर के गंटी बची और जैसे ही डेफनी ने दर्वाजा खोला तो सीगल ने बता है कि पड़ोसी ने यहाँ पर लड़कियों के चिलाने की आवाज़ा सुनी है और इसे सुनकर उनोंने कंप्ले नहीं आया तो उसने फिर से जुट बोला कि उसे अभी भी अपने दादा दादी की अचानक कोई मौत का दूख है डिटेक्टिव सीगल ने उसे सानु बुती दी और पास में रखी एक किताब उठाई जिस पर उसे डेफनी टिल्डा और पेटिला की बच्पन की फोटो दि डेफनी आगे कहती है कि इस दुनिया को उनके नहा होने से बहुत ज़्यादा फरक पड़ेगा जिससे कि सीगल का शक और बढ़ गया क्योंकि पुलिस वेसे भी टिल्डा और पेटिला को कुछ टाइम से ढूंड रही थी सीगल ने पूछा कि डेफनी को कैसे पता चला कि वो दोनों काया वें क्योंकि ये बात पबलिक में आई ही नहीं है और घबरा कर डेफनी इस बात कोई जवाब नहीं दे पा रही थी और जब सीगल को उपर कमने से आवाज आई तो उसने सीगल को महा जाने से रोख दिया और वो सीगल से बहस करने लगी उसने सीगल से सरच वारेन दिखाने को कहा जो कि सीगल के पास में नहीं था तो इसलिए उसने सीगल को घर से निकल जाने को बोल दिया जिससे की हार मानकर वापिस जातावी सीगल ना बताया कि डेफनी जिन दोस्तों को बचा रही है वो most wanted criminals है जिसके बाद में डेफनी ने अपने घर को फिर से बंद कर दिया और दूसरी तरफ पेटिला और टिल्डा अभी तक लॉकर नहीं डून पाई थी अब एक सुबे नाच्टे से पहले डेफनी ने टिल्डा को अपने हाथ अधोने के लिए बेर दिया जिससे की वो पेटिला के साथ में अकेली हो जाए फिर डेफनी उसके साथ में पहलियों से बाते करने लग गी जिसमें हिंट थे कि उसका लोकर कहां पर हो सकता है उसने आगे कहा कि अगर वो लोकर मिल गया तो वो यहां से जा सकते है और इससे कंफ्यूज होकर पेटिला टिल्डा की तरव भागी जो इतनी देर से उनकी बाते सुन रही थी तिल्डा ने बताया कि वो पहलिया उन्हें लोकर तक पहुचाएगी तो उसे वो ढूनना ही पड़ेगा और डेफनी को अपने साथ रखकर उसने पेटिला को वापस से भेश दिया किड़की से पेटिला को तीर नड़की का छोटा सा स्टेचू दिखा और भाग कर उसके पास आई और उसके नीचे एक सुराग उसे मिल गया उसे पड़कर वो घर में आई और एक तूटी दिवार का पीछा करते हुए एक कमरे में पहुची फिर उसने एक कमरे का परदा गिरा दिया जिससे कि उसे कांच पर एक सुराग दिखा अब इस सुराग को देखने के बार में उसे वो लोकर मिला और स्टेचू कांच और केलेंडर पर बने हुए नंबर से उसने लोकर को खोल दिया अब आखिरकार डेफनी के सारे पेसे लेकर पेटिल्डा टिल्डा के कमरे में आई जहाँ पर टिल्डा ने अपने डायरी में लिखा था कि डेफनी पेटिल्डा को भागते टाइम पकड़ लेगी तिल्डा को चिंता थी कि डेफनी हमेशा टिल्डा को पकड़ लेती है मगर पेटिवुला अपने बागने के प्लान के लिए बहुत खुश थी जिससे कि वो टिल्ड की चिन्ता नहीं देख पाई, अब उस रात को टिल्डा और पेटिवुला अपने सामान के साथ बाहर लिफ्ट माँगने आए, लेकिन कोई उनके लिए नहीं रुका, और ठककर पेटि और फिर डेफनी उन्हें बताती है कि उसका उन दोनों को छोड़कर जाने का कोई इरादा नहीं है फिर पेटिवला को उस कमरे में ले आती है जहांबर टिल्डा एक पिंजरे में बन थी डेफनी आगे बताती है कि अचानक उससे वो रात याद आ गए जब उसने अपने लपस देखती रही यहां पर स्टेशन वाले विकारी ने सीगल को बताया कि उसने पेटिवला और टिल्डा को यहां पर आतव देखा है और फिर अगले दिन डेफनी ने पेटिवला और टिल्डा को बताया कि वो यहां से जा सकते हैं और पुलिस उन्हें डून रही है उसन पर टिल्डा ने डेफनी को सच्चा ही बताई कि डेफनी प्रेगन नहीं है क्योंकि वो मा नहीं बन सकती डेफनी ने उसा समझाने की कोशिश की लेकिन वो अपने बच्चे को मैसूस कर सकती है तो फिर टिल्डा ने डेफनी से उसके बच्चे के पिता के बारे में पूछा ज डेफनी को बेहोश करके उसको आपरेशन करना जा रही थी ताकि वो मेडिकल टूल्स की मदद से उसे मार दे लेकिन दोनों को डेफनी को मानने से पहले ही डेटेक्टिव सीगल महाँ पर आकर उन्हें रोग देता है लेकिन सीगल की बतकिस्मति के कारण डेफनी को खोश आ ग और उसके कार तालब में फेक थी अब हम देखते हैं कि तीनों के शरीक गाव नहाते ही गायब हो जाते हैं और बात्रूम में पेटुला गाना गाता हुए डांस कर रही थी और उसने अपने चेरे को तब तक शेव किया जब तक कि उसके चेरे से खुन आना शुरू नहीं हो देफनी उसे देख रहे थे डेफनी उठकर वहाँ से चली जाती है तो पेटुला को लगता है कि वो अकेली है जिससे कि वो भी उनके पीछे स्टेच्यू के पास आती है और इतने में उनके सामने खुन जपरा सीगल आता है जिससे टिल्डा और डेफनी पेटुला को देख कि सौφय के नीचे वही च्विंगम है जो कि उसना ट्रेन के सीट के नीचे चुपकाई थी पैटुला ने फिर देखा कि सौφय के नीचे बहुत सारी च्विंगम सिपकी है और उसे वहाँ टिल्डा की डायरी भी मिली जिसमें उसने अभी तक की होने वाली हर चीजे लिखी थी डेफनी ये देखे कर खुश हो गई कि उसे टिल्डा की डायरी मिल गई ताकि उसे पढ़ने के बाद में पेटूला वहाँ से भागने का न सोचे डेफनी ने फिर बताया कि पेटियूला हमेशा गेम के बीच में भागने की कोशिश करती है लेकिन फिर खुदी सब कुछ भूल कर वापस आ जाती है उसने फिर पेटियूला को अपना हाथ देखने को कहा जो कि उसके भागने की हर कोशिश से कड़ जाता है और डरकर पेटियूला ने टिल्डा को मदद के लिए आवाद लगई जिसने बार में बताया कि ट्रेन से लेकर कोई पी चीज कभी असलियत में हुई ही नहीं है और ये बस किरदार में आने वाले गेम का हिस्सा था टिल्डा ने उसे याद दिलाए कि उन्हें इस घर से जाने की कोई जरुवत नहीं है चुकि यहाँ पर सब पुछे जिससे सुनकर पेटियूला रोन लगी थी अब जब तक सच एकदम सामने आ जाता है तो पेटियूला ने भी टिल्डा का हाथ थाम लिया था अब हम देखते हैं कि नेक्स्ट सीन में जो खिलोने वाली ट्रेन चल रही थी वो वही ट्रेन है जिसमें पेटियूला और टिल्डा चड़े थे उन लड़कियों को पेटियूला और भी शोकता और वो सीगल नाम के पेटियूला इस्तरमाल करती थे फिर कुछ टाइम की बार में हम यह देखते हैं कि उन लड़कियों ने फासी लगा ली किसी ने हाथ की ना सकाट ली तो किसी ने जहर पिरकर खुद को मारने का फेसला कर ली लेकिन ये सब सिर्फ उनके एक ही गेम को खतम करता है जिसके पर में बहुत टाइम गोदर जाता है और बुली डेफनी को बरतन दोते टाइम घर की गंटी सुनाई देती है उसने देखा कि टिल्डा घर पर आई है जो कि अभी भी उसकी बेटी के किरदार में है जब डेफनी टिल्डा और पेटीला चोटे थे तो गरगर खेलते थे लेकिन बड़े होते ही उनकी इमेजिनेशन खतम होने की जगया और बढ़ती गई और उन्होंने इसी कहानी को अपनी असली दुनिया बना ली सिर्फ पेटीला ने इस गेम को रोकने की कोशिश की थी मगर अपनी हर कोशिश के बाद वो भी इससे बाहर नहीं आ पाई और आखिर में उसने भी टिल्डा और डेफनी का ही सांथ थिया और इसी के साथ ये मूवी यहें पर एंड जाती है तो दोस्तो इस मूवी के कहानी में तीन इसी लड़किया है जो कि बाकी सबी लोगों की तरह बचपर में एक गेम खेलती थी जिसमें डेफनी मा का किरदार पेटीला डॉक्टर का और टिल्डा उसकी बेटी का किरदार करती है लेकिन वो इस गेम में इतना ज़्यादा खो चुके थे कि वो इस गेम से बाहरी नहीं आना चाहते थे वे पूरी जिन्दगी इस गेम को इसा खेलते रहें जैसे कि यही उनकी दुनिया हो उन्होंने बचपर में इस गेम को शुरू किया और बुड़ापे के अंधर तक इस गेम को खेलती रही और इसी किसानाती मूवी यह प्रेंड हो जाती है I hope दोस्तों आपको यह मूवी ज़रू पसंद आई होगी मूवी अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक शेर और कमेंट ज़रू करिएगा और अगर आप इस चैनल अपन नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बिल नोटिफिकेशन ज़रूर साउन कर लीजिए ताकि कोई पी वीडियो आप से मिसना हो